दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है RD Education. दोस्तों, एक बार फिर हम आपके लिए नई वैकेंसी की जानकारी लेकर आए हैं जो कि तमिलनाडु ग्रामीण परिवर्तन परियोजना की तरफ से है। तमिलनाडु ग्रामीण परिवर्तन परियोजना ने 324 पदों पर वैकेंसी निकाली है। तो दोस्तों, क्या है इस वैकेंसी की पूरी जानकारी, चलिए जानते हैं इस वीडियो में। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर हम आपके लिए एक नई नई वैकेंसी की जानकारी लेकर आते रहते हैं। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, तमिलनाडु सरकार ने तमिलनाडु ग्रामीण परिवर्तन परियोजना यानी कि TNRTP ने 324 टीम लीडर, यंग प्रोफेशनल, कार्यकारी अधिकारी, परियोजना कार्यकारी, मुख्य परिचालक अधिकारी, वित्त व्यवसायिक के लिए नौकरी की अधिसूचना जारी की है और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। आप इस वैकेंसी में 25 फरवरी 2022 से अप्लाई कर सकते हैं और इसकी लास्ट डेट 11 मार्च 2022 है। चलिए जानते हैं इस वैकेंसी की पूरी डिटेल। दोस्तों, ऑर्गेनाइजेशन का नाम है तमिलनाडु रूरल ट्रांसफॉर्मेशन प्रोजेक्ट यानी कि TNRTP। जॉब कैटेगरी है PSU जॉब, जॉब टाइप है Tamil Nadu government job. Job name है team leader, young professional, executive officer, project executive, chief operating officer और फाइनेंस प्रोफेशनल। जॉब लोकेशन है ऑल ओवर तमिलनाडु। क्वालिफिकेशन इसमें मास्टर की डिग्री और बैचलर की डिग्री मांगी गई है। टोटल वैकेंसी है 324 पदों पर। इस वैकेंसी का अप्लाई मोड ऑनलाइन रहे, आप इसमें ऑनलाइन के माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं। चलिए जानते हैं बाकी की डिटेल। दोस्तों, टीम लीडर की पोस्ट के लिए यहाँ पर 25 पदों पर वैकेंसी निकली है। यंग प्रोफेशनल की पोस्ट के लिए यहाँ पर अट्ठावन पदों पर वैकेंसी निकली है। एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की यहाँ पर 16 पदों पर वैकेंसी निकली है। प्रोजेक्ट एग्जीक्यूटिव की एक सौ पचानवे पदों पर वैकेंसी निकली है। एसोसिएट चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर की दो पदों पर वैकेंसी निकली है। फाइनेंस प्रोफेशनल की यहाँ पर 24 पदों पर वैकेंसी निकली है और डिप्टी चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर की चार पदों पर वैकेंसी निकली है। इस तरह से टोटल 324 पदों पर TNRTP ने वैकेंसी निकाली है। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, तो टीम लीडर के लिए यहाँ पर क्वालिफिकेशन मास्टर की डिग्री मांगी गई है और अगर एक्सपीरियंस की बात करें तो यहाँ पर छह साल का कार्य का अनुभव ग्रामीण उद्यम संवर्धन में होना जरूरी है और साथ ही ब्लॉक स्तरीय परियोजनाओं में कार्यान्वयन और निगरानी का अनुभव, कृषि या गैर कृषि क्षेत्र में उद्यमों और उत्पादक समूहों को बढ़ावा देने का अनुभव, स्थानीय प्राधिकरणों, सरकारी विभागों, निजी क्षेत्र के खिलाड़ियों, वित्तीय संस्थानों और ऐसे अन्य हितधारकों के साथ उत्पादक संबंध सुनिश्चित करने में दक्षता और समुदाय आधारित कार्यक्रमों और भागीदारी योजना में अनुभव होना आवश्यक है।
अब बात करते हैं यंग प्रोफेशनल की पोस्ट के लिए। यहाँ पर व्यवसाय प्रशासन, ग्रामीण प्रबंधन, व्यवसाय प्रबंधन, उद्यमिता विकास, सामाजिक कार्य, कृषि, स्वचालन, इंजीनियरिंग, विपणन, वित्त, मानव संसाधन में मास्टर की डिग्री मांगी गई है। और इसके साथ विकास क्षेत्र के काम के लिए प्रतिबद्धता और जुनून मांगा गया है। और इसके साथ ही उत्कृष्ट शैक्षणिक साख प्राप्त करें। नंबर सेकंड, उत्कृष्ट ग्राहक जुड़ाव प्रदर्शन करें। तमिल का कार्य साधक ज्ञान विशेष रूप से जिला स्तर पर YP के लिए होना आवश्यक है। और YP राज्य यानी कि यंग प्रोफेशनल राज्य, जिला और ब्लॉक स्तर पर विषयगत क्षेत्रों यानी कि ग्रामीण उद्यम, परिस्थितिकी तंत्र विकास, व्यवसाय योजना, वित्त पोषण और कौशल और नौकरी के अवसरों पर कार्य करने के लिए काम करेंगे। अब बात करते हैं एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के बारे में। तो इसके लिए व्यवसाय प्रबंधन, कृषि व्यवसाय प्रबंधन, ग्रामीण प्रबंधन में परास्नातक किया होना जरूरी है। अनुभव की बात करें तो जिला स्तरीय परियोजना के प्रबंधन का आपके पास अनुभव होना चाहिए। कृषि व्यवसाय विकसित करने में ज्ञान और अनुभव, मूल्य श्रृंखला से जुड़ा व्यवसाय, व्यापार विकास, उद्यम विकास, स्टार्टअप, उत्पादक समूहों को बढ़ावा देने और ऐसे समूहों को व्यापार सेवा वितरण और विपणन सहायता में अनुभव होना आवश्यक है। साथ ही भागीदारी योजना का अनुभव भी बहुत जरूरी है। अब बात करते हैं प्रोजेक्ट एग्जीक्यूटिव के लिए। तो किसी भी विषय में न्यूनतम स्नातक, अधिकतम व्यवसाय प्रबंधन, कृषि व्यवसाय प्रबंधन और ग्रामीण प्रबंधन किया होना जरूरी है। अनुभव यहाँ पर चार साल का मांगा गया है। ब्लॉक स्तरीय योजना में अनुभव, लाभार्थी की पहचान और समुदाय की भागीदारी योजना में अनुभव, उत्पादक समूहों उत्पादक समूहों को बढ़ावा देने और ऐसे समूहों को व्यापार सेवा वितरण और विपणन सहायता में अनुभव यहाँ पर मांगा गया है। एसोसिएट चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर के लिए किसी प्रतिष्ठित संस्थान से दूरसंचार, इंजीनियरिंग, कंप्यूटर विज्ञान में मास्टर डिग्री मांगी गई है। अनुभव की बात करें तो आईसीटी, डिजिटल प्लेटफॉर्म आधारित परियोजना डिजाइन और कार्यान्वयन और विक्रेता प्रबंधक या शिक्षा और अनुभव के समकक्ष संयोजन में न्यूनतम 12 साल का अनुभव यहाँ पर मांगा गया है। एमआईएस और निर्णय समर्थन प्रणाली स्थापित करने का अनुभव भी इस पोस्ट के लिए मांगा गया है। अब बात करते हैं फाइनेंस प्रोफेशनल की पोस्ट के लिए। तो न्यूनतम स्नातक की डिग्री वाणिज्य, वित्त, आईसीडब्ल्यूए या प्रासंगिक अनुशासन यहाँ पर मांगा गया है। अनुभव की बात करें तो प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्र को उधार देने में न्यूनतम चार वर्ष का अनुभव या क्रेडिट मूल्यांकन में विशेषज्ञता के साथ एमएसएमई ऋण देने में कम से कम चार साल का अनुभव होना आवश्यक है। वित्तीय, तकनीकी और आर्थिक और जोखिम विश्लेषण से जुड़े सूक्ष्म उद्यम वित्त पोषण पर ध्यान देने के साथ एमएसएमई परियोजना के मूल्यांकन का अनुभव, प्राथमिक क्षेत्र और एमएसएमई क्षेत्र को उधार देने में बैंकिंग कार्यों में मजबूत ज्ञान देने का अनुभव होना आवश्यक है और branch manager, lead district manager के रूप में काम करने का अनुभव कम से कम दो साल का तमिल और अंग्रेजी भाषा बोलने में होना चाहिए।
अब बात करते हैं डिप्टी चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर की, तो इसके लिए किसी प्रतिष्ठित संस्थान में business management, agri business management में मास्टर डिग्री होना आवश्यक है, प्लस आठ साल का अनुभव यहाँ पर मांगा गया है। एक परियोजना के कार्यान्वयन, समन्वयन और निगरानी का अनुभव जिसमें तीन जिलों से परे कार्यान्वयन का दायरा हो, उष्मायन केंद्रों, व्यापार सलाहकार सेवाओं, उद्यम विकास और डेटा संचालित योजनाओं का अनुभव, मूल्य श्रृंखला संवर्धन, विपणन और व्यवसाय सेवा वितरण का ज्ञान होना आवश्यक है। अब बात करते हैं एज लिमिट की, तो टीम लीडर के लिए मैक्सिमम तिरपन साल एज लिमिट रखी गई है। YP यानी कि यंग प्रोफेशनल के लिए यहाँ पर मैक्सिमम 28 साल रखी गई है। Executive ऑफिसर के लिए यहाँ पर तिरपन साल एज लिमिट रखी गई है। प्रोजेक्ट Executive के लिए 40 साल एज लिमिट रखी गई है। एसोसिएट चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर के लिए 40 साल एज लिमिट रखी गई है। फाइनेंस प्रोफेशनल के लिए यहाँ पर पैंसठ साल एज लिमिट रखी गई है और डिप्टी चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर के लिए 50 साल एज लिमिट रखी गई है। अब बात करते हैं सैलरी की, तो टीम लीडर के लिए तीस हजार रुपये सैलरी यहाँ पर दी जाएगी। यंग प्रोफेशनल के लिए पैंतालीस हजार सैलरी दी जाएगी। Executive ऑफिसर के लिए यहाँ पर पैंतीस हजार रुपये सैलरी दी जाएगी। प्रोजेक्ट Executive के लिए यहाँ पर बीस हजार रुपये सैलरी दी जाएगी। एसोसिएट चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर के लिए यहाँ पर एक लाख रुपए सैलरी दी जाएगी। फाइनेंस प्रोफेशनल के लिए पचास हजार रुपये सैलरी यहाँ पर दी जाएगी और डिप्टी चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर के लिए पिचहत्तर हजार रुपये सैलरी दी जाएगी। अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सिलेक्शन प्रोसेस इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात करें तो इस वैकेंसी में आप 25 फरवरी 2022 से अप्लाई कर सकते हैं और इस वैकेंसी की लास्ट डेट 11 मार्च 2022 है। 11 मार्च 2022 से पहले आप इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों एक बार फिर हम आपको बता दें कि तमिलनाडु ग्रामीण परिवर्तन परियोजना ने 324 टीम लीडर, यंग प्रोफेशनल, कार्यकारी अधिकारी, परियोजना कार्यकारी, मुख्य परिचालन अधिकारी और वित्त व्यावसायिक के लिए नौकरी की अधिसूचना जारी की है। और इस वैकेंसी में एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मास्टर डिग्री और बैचलर डिग्री मांगी गई है। आप इसमें 25 फरवरी 2022 से 11 मार्च 2022 तक अप्लाई कर सकते हैं और चयनित उम्मीदवारों को ऑल ओवर तमिलनाडु में रखा जाएगा। आवेदन मोड इसका ऑनलाइन है, आप इसमें ऑनलाइन मोड के द्वारा ही अप्लाई कर सकते हैं।